Hi guys, welcome to GATE Academy. तो गाइस आज से मैं Electrical Machine में माय क्वेश्चन योर आंसर एक सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं, जिसमें मैं डेली आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा Electrical Machine का और आपको उसका आंसर देना है कमेंट सेक्शन के अंदर। जिसका भी कमेंट सबसे पहले आएगा और सही आएगा उसका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा, ठीक है। और जो भी मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछने वाला हूं, इन क्वेश्चंस को आप हल्के में मत लेना। सारे क्वेश्चंस बिल्कुल मैं डेप्थ से पूछूंगा और इन क्वेश्चन का आंसर चाहे आपको आता है चाहे आपको नहीं आता, बट अगर आप इस सीरीज को देखोगे और जो भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा इनको अगर आप फॉलो करोगे तो Electrical Machine में एक तो आपका इंटरेस्ट बनेगा और आपको वो एरियाज जिनके बारे में शायद कभी आपने उतना ध्यान ना दिया हो वहां पर आपका ध्यान जाएगा और इन सारी क्वेश्चंस के आंसर से आपका मशीन के अंदर जो कंसेप्ट है वो भी क्लियर होगा। तो आज का मेरा क्वेश्चन है कि Electrical Machine के अंदर एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। तो आपको ये बताना है कि क्या बात, क्या ऐसी खास बात है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के अंदर कि Electrical Machine में उसका इतना ज्यादा अहम रोल है कि what is the main thing that is in ferromagnetic material so that the ferromagnetic material are very important in electrical machine. ठीक है, तो जिसका भी कमेंट सबसे पहले आएगा उसका मैं अगले लेक्चर के अंदर, अगला जो हमारी ये, अ, वीडियो होगा इसमें मैं आपको उसका नाम बताऊंगा और फिर से मैं एक नया क्वेश्चन आपसे पूछूंगा। चलिए, थैंक यू।